धर्ती पर पाया जाने वाला एकलोता पदार्त जिसकी रसाइनिक बनावट लगभग इनसान के खून की तरह है अगर इसका यूही सेवन किया जाए तो इसका एक तरह से असर होता है अगर इसका सेवन ठंडे पानी के साथ किया जाए तो इसका असर अलग होता है खून की रसायनिक बनावट को संतुलित रखना और खून को शुद रखना ये चीजें जरूर होंगी बच्चों की बौधिक शम्ताओं को बढ़ाने के लिए ये एक अद्भुत आहार है करनाटक में कुछ जनजातियां हैं जिनहें जेनु कुर्बा कहते हैं जेनु कुर्बा यानि वे शहद इकठा करते हैं कुछ समय पहले मुझे उनके साथ कुछ समय के लिए रहने का मौका मिला था उनका आहार कुछ ऐसा है सुबा सबसे पहली चीज एक बांस का गिलास यानि बांस की टहनी इस तरह से कटी हुई इसमें करीब 3-4 लीटर शहद आ जाता है सुबा 3-4 लीटर शहद बस यही आहार है आप सुबा 3-4 लीटर शहद पीते हैं और फिर आप जंगल में चले जाते हैं एक दिन में आप आसानी से 30-40 किलोमीटर चलते हैं और आप कम से कम पचास पेड़ों पर चड़ते और उतरते हैं उपर नीचे उपर नीचे और शाम तक कुछ और नहीं खाते चटे से शहद निकालते वक्त जो भी आपकी हाथों में लगता है आप उसे चाट लेते हैं तो एक दिन में आप लगभग एक डेड़ लीटर से ज्यादा शहद पी रहे हैं जब आप शाम में वापस आते हैं तो कुछ अनाज होता है आम तोर पर इसे जोला कहते हैं ये जवार है ये मक्के जैसा होता है मक्का या रागी या ऐसा ही कुछ उनका रोज का मुख्य भोजन शहद है और आप ये तीन चौथाई लीटर शहद पीते हैं और पूरे दिन इतने सक्रिय रहते हैं लेकिन भोग नहीं लगती वे बस वैसे ही उर्जा से भरे रहते हैं वे इस पर ही जीते हैं उन्हें शहद चरवाहा कहते हैं शहद इस धर्ती पर पाया जाने वाला एकलौता पदार्थ है जिसकी रासाइनिक संरचना लगभग इनसान के खून की संरचना की तरह है अगर आप कुछ चीजें बदल दें तो ये लगभग खून जैसा है शहद का दैनिक सेवन आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत कुछ कर सकता है खासकर वो लोग जिन्हें अधिक बलगम की समस्या है ये आपके दिल के लिए बहुत अच्छा है आपके दिमाग के लिए अच्छा है यह आपके मन को सतर्क रखता है और यह बहुत उर्जा देता है तो हर दिन शहद का सेवन बहुत कुछ कर सकता है खासकर अगर आपके बढ़ते बच्चे हैं तो उन्हें रोज शहद का सेवन करना चाहिए ये उनकी बुद्धी और हर तरह के विकास के लिए बहुत कुछ करेगा सफेद कद्दू भी सफेद कद्दू और शहद दोनों चीजें एक साथ मिलकर बच्चों के लिए एक शांदार आहार है उनकी बहुत धिक शमता को बढ़ाने के लिए अगर आप शहद को पकाते हैं तो वो जहरीला बन जाएगा शहद को पकाया नहीं जाना चाहिए मुझे पता है कि लोग इसे बेक कर रहे हैं इसे केक और दूसरी चीजों में पका रहे हैं ये करने के लिए अच्छी चीज नहीं है अगर आप इसे पकाते हैं, तो शहद का कुछ हिस्सा जहरीला हो जाता है। आपको इसे हलके गर्म पानी में डालना चाहिए, उबलते गर्म पानी में नहीं। अगर आप इसे गर्म पानी में डालते हैं, तो ये एक प्रकार का एंजाइम तयार करता है, जो शहद में एक खास तरह का बरताव करता है, जिससे इसमें शरीर से वजन हटाने की प्रवृत्ति आ जाती है। अगर आप इसे ठंडे पानी में डालते हैं, तो ये एक अलग तरह से बरताव करता है और ये शरीर का वजन बढ़ा देता है। ऐसा नहीं है कि कुछ चम्मच शहद जो आप ले रहे हैं, उससे आपके शरीर का वजन बढ़ रहा है। आपके सोखने की दर ऐसी हो जाती है कि आपका वजन बढ़ सकता है। तो शहद के सिस्टम पर अलग-अलग असर होते हैं। अगर इसका यूँ ही सेवन किया जाए, तो इसका एक तरह का असर होता है। अगर इसे ठंडे पानी के साथ लिया जाए तो इसका अलग असर होता है। अगर इसका सेवन गर्म पानी के साथ करें तो इसका अलग तरह का असर होता है। यहां हम इसका सेवन गर्म पानी के साथ करना चाहते हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि इस सिस्टम खुल जाए। अगर आप सिर्फ सिहत बनाना चाहते हैं, जैसे अगर कोई एनेमिक महसूस कर रहा है, एनेमिया का मतलब है एक स्थर पर खून में लोहा कम हो गया है, मतलब आपकी ताकत कम हो गई है, ठीक है? आपके शरीर की मजबूती कम हो गई है, आप ठकावट महसूस करेंगे बिना किसी कारण के ठकावट, क्योंकि जब जरूरी लोहा नहीं होता है, तो शरीर के हिस्सों तक ऑक्सिजन ले जाने की आपकी क्षमता कम होती है, इसका मतलब है कि आपका शरीर, आपका दिल, आपका म सब कुछ कम स्तर पर काम करेगा क्योंकि आपके पास परियाप्त ऑक्सिजन नहीं है, तो इसे ठीक करने के लिए एक आसान चीज ये है कि आप रोजाना गर्म पानी में थोड़ा सा शहद मिला कर पिएं, और आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपकी RBC की मात्रा बढ़ जाए शरीर में आप जो आलस महसूस करते हैं, वो काफी कम है, तो शहद का सेवन रक्त संचार प्रणाली में एक तरह का संतुलन लाएगा, जो योगा अभ्यास करने वालों के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आप कुछ तरीकों से शरीर को सीमाओं से आगे धकेल रह तो खून की केमिस्ट्री को संतुलित रखना, खून को शुद्ध रखना, ये शहद के नियमित सेवन से निश्चित रूप से होगा, और जो योग अभ्यास करते हैं, उनके लिए ये बहुत जरूरी है, और हल्दी से भी ऐसी ही चीज़ें होती हैं, ये खून को शुद्ध कर और शहद भी ऐसा ही है, इसका प्रभाव आपकी उर्जा प्रणाली पर भी पड़ता है, शहद आपको अधिक जीवन्त बनाता है, हल्दी एक तरह से आपको शांत करती है, और आपको सहज रखती है, सुबह आप थोड़ा सा शहद, नीम और हल्दी लेते हैं, तो नीम और ह हल्दी का सेवन, थोड़े से शहद वाले पानी के साथ, इसमें शहद बहुत कम होना चाहिए, थोड़े से शहद वाला पानी, इन सभी का साथ में सेवन करना, सिस्टम को साफ करने का एक अच्छा तरीका है, इस से सिस्टम में फैलाव आता है, ताकि जब आप साधना करते ह तो एक चीज ये है कि ये मास्पेशियों में लचीलापन लाता है। दूसरी बात ये है कि मास्पेशियों में लचीलापन आने के परिणाम स्वरूप आप सिस्टम को धीरे धीरे एक अधिक शक्तिशाली संभावना में बदल सकते हैं। अगर आप एक नए स्तर्का लचीलापन लाना चाहते हैं, तो पहली चीज ये है कि सिस्टम से काफी सारा विशैलापन निकालना होगा. अगर आप सिर्फ पानी का आहार या शहद और पानी का आहार लें, जो आपको परियाप्त उर्जा देगा. अगर आप पहले से ही बहुत पतले नहीं हैं, अगर आप थुड़ा वजन कम कर सकते हैं, अगर आप शहद डालेंगे तो आपका वजन भी कम नहीं होगा, अगर आप परियाप्त शहद लेंगे या आप चम्मच भर कर शहद लेंगे, तो आपका वजन कम नहीं होगा अगर आप 7-8 दिनों तक ये करते हैं तो शरीर से बहुत सारा विशेलापन बाहर निकल जाएगा अगर आप ऐसा करते हैं तो आप पाएंगे कि अचानक आपका शरीर कहीं ज्यादा लचीला हो गया है प्रयोग करके देखिए इस पर विश्वास मत कीजिए तो शहद एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है जो लोग योगे का भ्यास कर रहे हैं उनके लिए शहद का सेवन अच्छा है प्रयोग कि अच्छा है